नमस्कार में भावना सिंग और आप देख रहा है HPN News पुरिलिया जले में बन रहे हाईवे पर यात्रियों से भरी बस दुर्गतना का शिकार हो गई आपको बता दे इस दुर्गतना में 30 लोगों के घायल होने की खबर है लेकिन खुशी की खबर ये है कि इस दुर्गतना में किसी के मौत होने की खबर नहीं है देखे हमारी खासर को घटना की सूचना पर पहुंची आर्सा और बलरामपुर पुलिस ने गायलों को पुरिलिया सदर अस्पताल में भरती कराया है एक बस बाग मुंडी से यात्रियों को लेकर पुरिलिया लोट रही थी बस करीब एक बजे कुमारी पुल पर आई और बस ने नियंतर खो दिया और सडक के किनारे पलट कई बचाव कारे के लिए पैतर चलने वाले लोग और सडक निर्मार करने वाले करमचारी आगे आए क्या सच है क्या जूट अब होगा जो सच वही खबर हम से जूड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और देखते रहे हच्पियर नियूज